Priyanka Chahar Choudhary बनी Bigg Boss 16 की Highest Paid Contestant, यानी सबसे ज़्यादा जिनको Fees मिलती है, सबसे ज़्यादा Highest Paid Contestant जिनको सबसे ज़्यादा घर में Fees मिलती है। बात करते हैं इस वीडियो में Priyanka chaharchoudhary की जो Fees जो पहले थी, जब से Bigg Boss आगे बढ़ाया गया है, एक महीने एक्सटेंड आगे कर दिया गया है, तो उस टाइम पे उसके पहले Priyanka chaharchoudhary को 5 लाख रुपए मिलते थे पर वीक के, 5 लाख रुपए। अब जिसके बाद में जब से Bigg Boss आगे कर दिया गया है, एक महीना आगे बढ़ा दिया गया है, तो कहा जा रहा है Priyanka को उसकी Fees Double मिल रही है। Priyanka को पूरे 10 लाख रुपए मिल रहे हैं पर वीक के। तो जिसके बाद में भाई क्यों ना हो, Priyanka chaharchoudhary एक ऐसी कंटेस्टेंट है पूरे घर में जो अकेले सोलो खेलती है, जहां पर Priyanka को यह भी कहा गया कि अब हम ये देखेंगे कि अंकित के जाने के बाद किसके कंधे पर सर रख के रोएगी, किसका कंधा लेगी, किसका कंधे का सपोर्ट लेगी, क्या करेगी, कैसे करेगी। जिसके बाद सबका ये कहना था कि ये वीक पड़ जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, जहाँ पे Priyanka और ज़्यादा स्ट्रांग हो गई। यानी Priyanka इतनी स्ट्रांग कंटेस्टेंट है, जहाँ पर शिव ठाकरे का भी ये कहना था जब वो उनको नॉमिनेट कहते नजर आए थे, जब वो उन्होंने उनको बोला कि मैं इसको इसलिए नॉमिनेट कर रहा हूँ क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट है, जिसके पास और कोई रीज़न ही नहीं था। अब जिसके बाद में आपको बता दें Priyanka chaharchoudhary की पॉपुलैरिटी जो है, जिस तरह से वो पॉपुलैरिटी है उनकी, और किस तरह से वो जब पहले सबसे पहले वो उजारिये में आई, जो तेजो से उन्होंने बहुत नाम कमाया है, तेजो को लेकर फैंस के दिल में अपनी जगह बनाई तेजो के नाम से, और फैंस अपनी एक मैसिव फैन फॉलोइंग बनाई Priyanka chaharchoudhary में। उससे पहले भी कई सीरियल में काम किया था, लेकिन Priyanka chaharchoudhary छाई रही तेजो के किरदार से। अब जिसके बाद में जब Priyanka chaharchoudhary Bigg Boss 16 में आई तो डे 1 से लेकर एंड तक Priyanka chaharchoudhary अब तक जो है कंटेंट दे रही है, बहुत अच्छा कंटेंट दे रही है, जिस तरह से वो खेल रही है, सच के साथ खेलती है, फेयर अनफेयर पूरी तरह से खेलती है। अब जिसके बाद में Priyanka chaharchoudhary Bigg Boss 16 के सभी कंटेस्टेंट में से सबसे ज़्यादा Fees लेती नजर आ रही है, जो कि खबरें आ रही है Priyanka chaharchoudhary पर वीक के 10 लाख रुपीस लेती हैं। तो आपको बता दें Priyanka chaharchoudhary जहां पर अब जो है उनके करियर की जो शुरुआत हुई है, जिस तरह से उजारिया के बाद वो Bigg Boss में आई, Bigg Boss में आते ही Priyanka chaharchoudhary बन गई माई ग्लैम की Winner. अब जिसके बाद में देखना होगा क्या Priyanka chaharchoudhary Bigg Boss 16 की भी Winner बनेंगी, क्या Priyanka chaharchoudhary के हाथ में लगेगी ट्रॉफी, ये देखना इंटरेस्टिंग होगा। वेल, आपका क्या है कहना हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी लेटेस्ट अपडेट के लिए।